नमस्कार, एक बार पुनः हाजिर हूँ मैं एक नए पाम की वीडियो के साथ आपके ही अपने चैनल GO vlogs में। एक सुंदर सी मेल हथेली पुरुष हैं और आपकी हथेली हमारे सामने विश्लेषण के लिए आई हुई है। आपकी हथेली का जो आकार है वास्तव में पूरी तरह से आयताकार है। निश्चित रूप से एक दार्शनिक किस्म का आपका व्यक्तित्व है। एक कहीं ना कहीं सकारात्मक सोच रखने वाला व्यक्तित्व भी यहाँ पे दिखाई देता हुआ नजर आ रहा है। आगे जो करियर रहने वाला है उसमें बोलने का बहुत ज्यादा काम चलेगा। बोलने की जो टेक्निक है, दूसरों को प्रभावित करने की जो टेक्निक है, अपने सामान को बेचने जैसी जो टेक्निक है, इस प्रकार की आपको क्षमता लानी होगी। इस प्रकार का करियर आपका बहुत अच्छा चलने वाला है। जैसे कहते हैं ना, गंजे को कंघी बेचना, जिसके सर में बाल न हो, जो व्यक्ति अगर उसको कंघी बेच ले वो अपने जीवन में सफल हो सकता। उस प्रकार का करियर आपका रहने वाला है, उसमें आपको फायदा मिलेगा। जिसमें मस्तिष्क से ज़्यादा कार्य चल रहा हो, शारीरिक मेहनत की जरूरत मस्तिष्क की मेहनत की जरूरत के मुकाबले कम हो, ऐसे में इस प्रकार की चीजें आपकी ज़्यादा दिखाई दे रही हैं। दूसरी बात, चीजें बहुत अच्छी हैं, लेकिन देखिएगा एक चीज बहुत ध्यान से देखिएगा, ये आपकी मस्तिष्क रेखा यहाँ पे इस प्रकार से आ रही है और यहाँ से आके ये इस प्रकार से जा रही है और यहाँ पे कहीं ना कहीं जो है हल्का मिल रही है इस प्रकार से, ठीक है ना। और फिर एक रेखा यहाँ से निकलकर हृदय की लकीर में समाहित हो रहा है। ये जीवन की रेखा से यहाँ से निकल रही है, एक यहाँ से निकल रही। सबसे पहले यहाँ पे थोड़ा ब्रेक हो रही है। इसका मतलब है कि कहीं ना कहीं ये समस्या आ सकती है, ये समस्या आपके अंदर रह सकती है कि पहले आप कोई भी कार्य, चाहे कितना जटिल हो, कितना कठिन हो, संभव नहीं हो, लेकिन वो भी शुरू कर सकते हैं, लेकिन कहीं ना कहीं परिस्थितिवश या कुछ ऐसा एकाग्रता की कमी के कारण उसे बीच में ही छोड़ सकते हैं और प्रारंभ से लेकर अंत तक एकाग्रचित्त होकर उस कार्य को पूरा करने की क्षमता में कमी आ सकती है। इस चीज को आपको प्रबल करना है, इस चीज को आपको ठीक करना है, तो चीजें बहुत अच्छी रहेंगी, चाहे आप किसी भी क्षेत्र में जाओ। दूसरी बात है कि ये जीवन की रेखा से आगे जा रही है, तो ऐसे में क्या है, कि आप दूसरों की बातों में, दूसरों की सलाह में बहुत ज़्यादा आ सकते हैं, दूसरों के दिमाग से कार्य को आगे बढ़ा सकते हैं। अपनी खुद की स्वतंत्र विचारधारा का यूज जो है आप कम कर सकते हैं, ये चीज़ आपके लिए अच्छा नहीं है। इस प्रकार की सिचुएशन है। क्या करना है आपको? मैं एक दिव्य योग ध्यान क्रिया दे रहा हूं, वो तो जरूर करना है, लेकिन थोड़ा चीज़ों का एनालिसिस करना है। सबसे पहले अपनी खुद की जो स्वतंत्र विचारधारा है वो डेवलप करनी है। दूसरों की सलाह ले, दूसरों के दिमाग को भी देखें, लेकिन उसमें जल्दी से काम न करें। अपनी खुद की जो स्वतंत्र विचारधारा है वो डेवलप हो जाएगी तो आपको परखने की, आपको समझने की क्षमता ज़्यादा आ जाएगी। आपके अंदर है अच्छी प्रतिभा भी है, तीव्र बुद्धि भी है, सोचने समझने की क्षमता भी जबरदस्त है, लेकिन कहीं ना कहीं मस्तिष्क रेखा बताती है कि बहुत ज़्यादा डीपली में नहीं जाएंगे। किसी की सलाह पसंद आ गई, किसी का दिमाग का कार्य पसंद आ गया, चलो भाई करो, और बीच में थोड़ा सा भी चीज़ों में कठिन लगी, बीच में ही छोड़ दो। ये चीज़ आपको ख़त्म करनी होगी। लेकिन एक बहुत अच्छी चीज़ है, यहाँ से हृदय की रेखा में जो है लकीर जा रही है, इसका मतलब है विवेकी हैं आप, दिमागी हैं, और अपने काम को पूर्ण करने के लिए ऐसा स्वरूप भी बना सकते हैं कि दूसरों को भावुक करके उसका भी इस्तेमाल कर लेना जानते हैं, और व्यापार की समझ जबरदस्त है। तो आपको चाहिए खुद की स्वतंत्र विचारधारा पे काम करें, दूसरों की बातों में बहुत ज़्यादा ना आए, दूसरों के दिमाग का बहुत ज़्यादा प्रयोग ना करें, ठीक? तो चीज़ें सफल होंगी। इसमें कहीं भी कोई जो है किंतु परंतु नहीं है। अब यहाँ पे देखिएगा, शानदार तरीके से देखिएगा, आपकी हथेली बहुत कुछ कह रही है। आपकी जो प्रमुख रेखा है हृदय की लकीर, ये यहाँ से निकल करके यूं जा रही है और यहाँ पे देखेंगे एक भाग यहाँ से आ रहा है और यहाँ पे बृहस्पति की तरफ ये विष्णु का तिलक बना रहा है। क्या बता रहा है देखिएगा, स्पष्ट तरीके से देखिएगा। ये बता रहा है कि आपके जो पंच तत्व हैं, पंचभूत हैं, आपके जो एलिमेंट है, आपके शरीर के जो सात चक्र हैं, आपकी जो पांच ज्ञान इंद्रियां हैं, पांच कर्म इंद्रियां हैं, उनके अनुसार देखा जाए तो आपके जो इष्ट देव हैं वो भगवान विष्णु हैं।
आपके ऊपर साक्षात भगवान बद्री विशाल जी की, इस वैकुंठ धाम के जो स्वामी हैं, भगवान बद्री विशाल जी की, बद्री नारायण जी की विशेष कृपा है। और अगर आप अपनी जीवन काल में आगे अच्छे कार्य करेंगे, अच्छी राह पर चलेंगे, तो आपको किसी भी काम में अवश्य सफलता मिल जाएगी। चाहे काम लेट हो सकता है, लेकिन उसमें सफलता मिलनी ही मिलनी है, ठीक है ना। और आपको हराना आपके विरोधियों के लिए असंभव हो जाएगा, संभव नहीं रहेगा। इसके अलावा आप समाज में बहुत अच्छी लोकप्रियता, बहुत बड़ा सम्मान भी पाएंगे और अत्यंत भाग्यशाली लोगों में से आपकी एक गिनती होगी, आपका उदाहरण देंगे लोग। लेकिन एक बात का ध्यान रखना, दो नंबर के जितने भी काम हैं आपको लालायित करेंगे, पहले पहले फायदा भी जबरदस्त देंगे, लेकिन ये काम आपको सूट नहीं करेंगे। आप फिर जबरदस्त जो है काम खराब हो जाएगा, जिसको हम कहते हैं ना कि काम खराब होना, वो हो जाएगा, रसातल की ओर चले जाएंगे और फिर उससे उभर नहीं पाएंगे। तो क्या करना है, नंबर दो के काम जितने भी हों लालायित करें, चाहे कुछ भी करें, लेकिन आपको उसमें नहीं जाना है। अगर आप अपनी स्वतंत्र विचारधारा डेवलप करते हैं तो आपकी मिडिल फिंगर कहीं ना कहीं आचार्य बृहस्पति की उंगली की तरफ देख रही है और सही अनुपात में यहाँ पे खड़ी है, एक अच्छी लंबाई में है, न तो बहुत लंबी है, न छोटी है, न मोटी है और न जो है टेढ़ी मेढ़ी है। झुकाव जरूर बृहस्पति की तरफ है, बहुत अच्छा है। ये व्यक्ति की जो मानसिक क्षमता है उसको जबरदस्त एक्टिव रखता है, तो मानसिक क्षमता आपकी जबरदस्त रहेगी और उसके साथ साथ आध्यात्मिक क्षमता भी आपकी परिपूर्ण रहेगी और कहीं ना कहीं भाग्य का साथ मिलेगा, स्वाभिमानी रहेंगे, विवेकपूर्ण ढंग से व्यवहार करेंगे, दूसरों की मदद करने वाला व्यक्तित्व भी रहेगा, बुद्धिमत्ता से काम भी करेंगे। अगर स्वतंत्र विचारधारा आपकी खुद की अगर डेवलप कर ली जाए। दूसरी बात है, यहाँ पे देखिएगा, ये आपका जो है मंगल है। मंगल क्या दिखाता है? पराक्रम को दिखाता है, आपकी एनर्जी को दिखाता है, क्योंकि ये अग्नि तत्व का मालिक है, ठीक है ना। लाल चीजें इसको बहुत ज्यादा पसंद है, तो ये क्या है, ज्यादा फूल गया है, तो क्षण भंगुर वाला गुस्सा, मानी बात बात पे जबरदस्त गुस्सा आ जाता है, सहन करने की क्षमता कम।
ये चीज़ें रह सकती हैं। तो इस चीज़ के लिए मैं एक सुंदर उपाय दूँगा, उसको ज़रूर करिएगा और क्षण भंगुर वाला गुस्सा को आपको शांत करना होगा, क्योंकि आपका क्षेत्र जो दिखाई दे रहा है वो व्यापार का दिखाई दे रहा है। आप व्यापार में बड़ी उत्कृष्टता हासिल करेंगे, इसके लिए कुछ चीज़ें करनी है, वो तो ज़रूरी है। अब मैंने कुछ चीज़ों के अंदर जो है आपको दे दी। अब जीवन की रेखा को भी देख ले। जीवन की रेखा आपकी इस तरह से आती हुई और यहाँ पे इस प्रकार से ये जाती हुई, अच्छा इसको देखें, अगर यहाँ पे ध्यान से देखें तो जीवन रेखा आपकी इस प्रकार से आ रही है, यहाँ पे इस रेखा से मिल रही है, ये रेखा आगे जा रही है, फिर ये रेखा जो है आगे जाती हुई दिखाई दे रही है, इस प्रकार से रेखा बन रही है, ठीक है ना। और जो ये रेखा जा रही है ये आगे बुध की तरफ जा रही है, ये रेखा करियर और धन की रेखा यहाँ तक जा रही है। अगर हम ध्यान से देखें तो ये रेखा कहीं ना कहीं इधर तक जा रही है, फिर एक रेखा इधर तक जा रही है, ठीक है। और फिर यहाँ पे जो है कहीं ना कहीं मछली का चिन्ह ये बना रहा है। अब देखिएगा जीवन की रेखा कहाँ जा रही है, चंद्रमा की तरफ, और कहाँ का प्रभाव पड़ रहा है, केतु का। देखिएगा जब भी मैंने देखा प्रैक्टिकल रूप में, यहाँ पे शास्त्रों की बात नहीं करूंगा, मैंने देखा है कि जब भी जीवन की रेखा सीधा चंद्रमा की तरफ आती है तो जीवन में सब कुछ होते हुए भी जो स्थिरता है उसमें थोड़ा कमी रहती है। और ऐसे लोगों की जो जबरदस्त तरक्की होती है वो अपने जन्म स्थान से दूर होती है। जन्म स्थान में रहकर, जो मैंने प्रैक्टिकल रूप से देखा है, शास्त्रों की बात नहीं कर रहा हूं यहाँ पे, मैं कुछ कुछ ऐसी चीजें बताता हूं जो मैंने प्रैक्टिकल रूप से देखी हूं हथेलियों का अध्ययन में। ऐसे लोग जन्म स्थान में रहकर बहुत ज्यादा तरक्की नहीं कर पाते हैं, निखर करके नहीं आ पाते हैं जिस प्रकार से उनको आना चाहिए था, उस प्रकार से उभर करके नहीं आ पाते हैं। जन्म स्थान से दूर ही ऐसे लोगों की तरक्की होती है। दूसरी बात है कि ऐसे लोग जीवन में तरक्की करते हैं, बहुत श्रेष्ठ अवस्था तक भी पहुंचते हैं, लेकिन उसके पीछे संघर्ष जरूर रहता है, उतार चढ़ाव जरूर रहता है और कई बार अस्थिरता का भी सामना ऐसे लोगों का करना पड़ता है। इसका कोई उपाय भी नहीं होता है, ठीक है ना। लेकिन कर्म श्रेष्ठ करते हैं, एक दिव्य कर्म करते हैं ऐसे लोग, एक संत पुरुष की तरह, और अंत में मोक्ष की प्राप्ति ऐसे लोगों को होती है। अब यहाँ पे एक मछली का शानदार चिन्ह बन रहा है, निश्चित रूप से क्या बता रहा है, धार्मिक प्रवृत्ति का व्यक्तित्व भी रहेगा, धर्म और अध्यात्म में भी निश्चित ही जो है वृद्धि होगी, इसमें रुझान बढ़ेगा। अब तीसरी चीज क्या कह रही है, यहां से जो ये रेखा जा रही है, ये रेखा क्या है, बुद्ध की रेखा है।
ये रेखा बता रही है कि कहीं ना कहीं आयु आपकी बहुत अच्छी रहेगी, जीवन में आने वाले समय में जबरदस्त सफलता मिलेगी और व्यवसाय में तरक्की होगी। राजनीति के क्षेत्र में नहीं दिखाई दे रहा है, लेकिन व्यवसाय में तरक्की को दिखा रही है। जातक वाणी को बेचेगा, यानी बोलने के ढंग के कारण आने वाले जीवन में अच्छा खासा धन कमाएगा। लेकिन एक कमी है, डाइजेस्टिव सिस्टम का ध्यान रखना होगा। पेट संबंधी रोग परेशान कर सकते हैं, इसकी आशंका ज्यादा है। दो बातों का ध्यान रखें। एक तो और चीज मैं उपाय तो व्हाट्सएप नंबर पे दूँगा, लेकिन एक दो उपाय मैं बता रहा हूं। एक तो पानी का सेवन जितना ज्यादा हो सके उतना ज्यादा करें, भरपूर मात्रा में पानी का सेवन करें। दूसरी बात है, खाना खाने के बाद अगर कोई समस्या नहीं है तो गुड़ का सेवन करें। गुड़ आता है ना, गुड़ का सेवन करें। ये दो चीजों का विशेष ध्यान रखें। और तीसरी चीज मैं तो दूँगा, बहुत अच्छी चीजें दूँगा आपको। अब यहाँ पे देखेंगे शनि के पर्वत पे मछली का चिन्ह बनता हुआ दिखाई दे रहा है। एक बात तो जरूर है कि एक जिसको कहते हैं ना हम दार्शनिक विद्या की तरफ जो है, रहस्यमय विद्या की तरफ जो है रुझान, ये भी दिखाई दे रहा है। और दूसरी बात अगर हम कहें कि अनुशासन प्रिय व्यक्तित्व, ये भी यहाँ पे दिख रहा दिख रहा है। और चाहे जन्म पत्री हो, चाहे हस्तरेखा हो, इन चीज़ों की नॉलेज भी कहीं ना कहीं रहेगी। रहस्यमय विद्याओं की कहीं ना कहीं नॉलेज बनी रहेगी, चाहे कुंडली हो, चाहे हस्तरेखा हो, चाहे तंत्र विज्ञान हो, कहीं ना कहीं इन चीज़ों की और भी विश्वास भी बना रहेगा और इसकी नॉलेज भी बनी रहेगी और एक अनुशासन प्रिय व्यक्तित्व बना रहेगा और एक दार्शनिक किस्म का व्यक्तित्व भी दिखाई देता हुआ यहाँ पे नजर आ रहा है। लेकिन यहाँ पे करियर और धन की रेखा देखें तो करियर और धन की रेखा यहाँ पे ज़्यादा अच्छी नहीं है और सबसे मेन तो यही होती है। तो कहीं ना कहीं धन के मामले में और करियर के मामले में स्थायित्व पाने के लिए आपको महालक्ष्मी का उपाय करना है और उसके साथ साथ दिव्य योग ध्यान क्रिया करनी है, क्योंकि वो चीज़ों को बदलने में सक्षम होता है। केवल पूजा करने से नहीं, क्रियाओं को करने से भी, साथ में पूजा भी क्रिया भी, दोनों चीज आपको करनी पड़ेगी। अब यहाँ पे देखिएगा, एक रेखा आपकी यहाँ पे डेवलप हो रही है जिसको हम कहते हैं मंगल की रेखा। बहुत सुंदर रेखा है ये।
निश्चित रूप से आने वाले समय में इसकी वजह से, लेकिन ये ठीक करना है, नहीं तो चिड़चिड़ा स्वभाव या जो है क्षण भंगुर वाला गुस्सा, जब किसी ने बोल दिया, बोलते ही गुस्सा आ गया, डांट दिया, उसके बाद रियलाइज कर दिया, यार यह तो गलत तो हो गया, फिर बहुत ज़्यादा जो है गलानी हो जाती है। लेकिन काबू करते करते भी फिर जबरदस्त आ जाता है, मैंने क्षण क्षण भंगुर हुआ, तुरंत ठंडा हो गया, तुरंत गुस्सा आ गया। तो इस प्रकार की चीज़ें ज़्यादा रह सकती है और भयंकर गुस्सा आ सकता है, चिड़चिड़ापन बढ़ सकता है। तो इसको शांत करना है, कैसे करना है मैं बताऊंगा। अब यहाँ पे देखिएगा, ये रेखा है, ये रेखा है मंगल की रेखा। निश्चित रूप से आने वाले समय में दूसरों का सहयोग बहुत अच्छे रूप में मिलने वाला है। जीवन में भगवान की भी बहुत अच्छी कृपा आपके ऊपर बनी रहेगी और जितनी ज़्यादा शरणागति जाएंगे, समर्पण रहेगा, उसी हिसाब से दिव्यता और भव्यता को भी प्राप्त करेंगे। दूसरा, अच्छी प्रतिभा है, तीव्र बुद्धि के मालिक हैं और इसका फायदा मिलेगा। सोचने समझने की शक्ति आप में विशेष रूप से है, इसका फायदा मिलेगा, लेकिन अपनी खुद की विचारधारा को डेवलप करना पड़ेगा। और ऐसा भी व्यक्तित्व निखर कर आ सकता है कि जीवन काल में एक बार यदि कोई निर्णय ले लेंगे तो उसे अंत तक निभाने का सामर्थ्य भी रखेंगे। आपका व्यक्तित्व जो है आने वाले समय में अच्छा खासा प्रभावशाली रहने वाला है और जबरदस्त प्रभाव आपका व्यक्तित्व का रहेगा, ये मंगल की रेखा कह रही है। जमीन जायदाद से जबरदस्त फायदा मिलेगा, चाहे प्रॉपर्टी संबंधी कोई काम करें, चाहे जो है आप जो है रियल एस्टेट का कोई काम करें, मानी भूमि संबंधी अगर कोई भी काम करेंगे तो निश्चित ही जो है इसमें आपको जबरदस्त फायदा मिलेगा। ऐसा उद्योग हो, ऐसा व्यापार हो तो मंगल के कारण जो है चीजें बहुत अच्छी रहेंगी, आप निसंकोच इस व्यापार में चले जाइएगा, ठीक है ना। एक दो चीजें आपको ठीक करनी पड़ेंगी। देखिएगा ये चीजें तो ठीक है, लेकिन जब तक करियर और धन की रेखा नहीं है ठीक, तो न तो करियर में न धन में अस्थायित्व तो आएगा। पैसा अच्छा दिखेगा, आएगा, लेकिन उससे डबल चला भी जाएगा, माने अस्थायित्व तो नहीं आ पाएगा। कहीं ना कहीं जो है चीजें बनती बनती रह जाती हैं, चीजों में विलंब हो जाता है, अड़चने ज़्यादा आ जाती हैं, सब कुछ होते हुए भी वहां तक नहीं पहुंच पाता है व्यक्ति। तो क्या करना है, करियर और धन की रेखा को स्पष्ट करना होगा। जब लक्ष्मी जी आपके ऊपर मेहरबान हो जाएंगे तो आप जो है मंगल संबंधी अगर काम करें तो जबरदस्त चीज हाजिर रहेगी आपके पास। दोनों का उपाय मैं दूंगा। अब यहाँ पे देखिएगा, यहाँ पे अगर हम देखते हैं, ये उंगली पूरी तरह से झुकी हुई है इस उंगली की तरफ। धन कमाने की ललक जबरदस्त रहने वाली है, लेकिन ये इसके पहले पूर्व तक नहीं पहुँच पा रही है। तो कागजों के रख रखाव, अकाउंटिंग, फाइलिंग और मनी मैनेजमेंट, इसमें थोड़ी सी कमी रह सकती है, इसको थोड़ा ठीक करें। ये उंगली पूरी तरह से झुकी हुई है इस उंगली की तरफ। निश्चित रूप से यश पाने की इच्छा, अपने कार्यों में विस्तार पाने की इच्छा और नेम फेम पाने की इच्छा भी जबरदस्त रहेगी, ये हमने बता दिया है। ये उंगली भी कहीं ना कहीं सीधी खड़ी है, लीडरशिप की क्वालिटी भी कहीं ना कहीं आपके अंदर जबरदस्त है। ये दोनों बराबर हैं, दोनों मिडिल फिंगर से छोटी हैं। यकीन मानिएगा, धन और यश की भूख आपके अंदर हमेशा बनी रहेगी। पैसा और सम्मान वर्तमान में आपको जो है जरूरी दिखाई दे रहा है और जीवन का लक्ष्य भी वर्तमान में यही बना हुआ यहाँ पे दिख रहा है। सभी उंगलियों का झुकाव अगर हम देखें, बृहस्पति की उंगली की तरफ है। स्वतंत्र विचारधारा बनी रहेगी और ज्यादातर अपने मन के मालिक रहेंगे, ठीक है ना। और लीडरशिप की क्वालिटी निखर करके आएगी, ये भी यहाँ पे स्पष्ट तरीके से ये बता रहा है। अब यहाँ पे अंगूठा अगर हम देखते हैं, एक सुखद जीवन जीने की चाह रखने वाला व्यक्तित्व है और सुखद जीवन जीने के लिए प्रयत्नशील व्यक्तित्व भी है और कार्य के प्रति जबरदस्त जिद्द भी है। बहुत सुंदर। और धीरे धीरे अगर ये विस्तृत हो जाते हैं और ये जबरदस्त रूप में इस प्रकार से निखर कर आती है, तो अचानक बहुत बड़ी तरक्की भी आपके जीवन में आएगी और जबरदस्त आएगी। और साढ़े तीन वर्ष के बाद जबरदस्त तरक्की को ये दिखा रहा है कि साढ़े तीन वर्ष के बाद अचानक आपको जबरदस्त तरक्की भी अपने जीवन काल में मिलेगी। प्रथम रेखा ये है स्वास्थ्य की रेखा। ये रेखा बताती है आपके स्वास्थ्य के बारे में, आपके आरोग्य के बारे में और आपके तंदुरुस्ती के बारे में। लेकिन रेखा एकदम स्पष्ट नहीं है, बल्कि बहुत सारी रेखाएँ काट रहे हैं, डिस्टर्ब कर रहे हैं। शारीरिक स्वास्थ्य के मामले में हल्का सचेत रहना है आपको। मानी ऐसा नहीं है बहुत संकट वाली बीमारी नहीं है, लाइलाज बीमारी नहीं है, लेकिन डाइजेस्टिव से संबंधित, पेट से संबंधित या मौसम से संबंधित जो परेशानियाँ हैं वो थोड़ा परेशान कर सकती हैं, चाहे स्वास्थ्य का मामला हो, चाहे तंदुरुस्ती का मामला हो, चाहे आरोग्य का मामला हो।
दूसरी रेखा अगर हम देखते हैं तो ये रेखा बहुत सुंदर है, लेकिन बहुत सारी रेखाएँ इसको काट रही हैं और ये बीच में द्वीप बना हुआ है और यहाँ पे कहीं ना कहीं इस प्रकार से दिखाई दे रहा है। और करियर और धन की रेखा भी आपकी स्पष्ट नहीं है। तो ये रेखा है संपत्ति की रेखा, धन की रेखा। कहीं ना कहीं जो है इसके मामले में अभी ये कुछ समय तक थोड़ा संघर्ष भी रखेगा। तीसरी रेखा अगर हम देखें, ये है आपकी जो है सुख की रेखा और एक हल्की रेखा इसकी तरफ़ आती हुई दिखाई दे रही है। हाँ, सुख के मामले में कुछ समय के बाद ही, चाहे स्वास्थ्य का हो, चाहे धन का हो, चाहे ऐश्वर्य भोगने का हो, कहीं ना कहीं सुख की तरफ़ जो है ये इशारा कर रहा है कि सुख आपको मिलेगा, लेकिन एक ज़बरदस्त चीज़ है। चौथी रेखा उदयमान स्थिति में आ रही है। अगर इष्ट की कृपा हुई इस चौथी रेखा के कारण तो सम्राट योग बन जाएगा निश्चित तौर पे। असम्राट योग कब बनेगा? जब ये रेखा भी निर्विरोध हो, ये भी निर्विरोध हो और ये भी निर्विरोध हो और ये तो निर्विरोध आ रही है। जब चारों रेखाएँ समांतर दिखाई दे, और ये किस हिसाब से दिखाई देंगे? जब इष्ट की वास्तविक कृपा आपके ऊपर बनेगी। इसके लिए क्या करना है? दिव्य योग ध्यान क्रिया करनी है, महालक्ष्मी की पूजा करनी है और अपने इष्ट देव की शरणागति जाना है, पूरी तरह से समर्पित हो जाना है, चरण पकड़ लेने हैं। क्या होगा? सम्राट योग बनेगा, क्योंकि ये केतु का क्षेत्र है, विशेष प्रकार का क्षेत्र है। ये तीन जन्मों को बताता है कि आपके आने पहले जन्म क्या था, ये जन्म किस प्रकार से चल रहा है, आने वाला जन्म किस प्रकार का होगा। इसमें सम्राट योग मानी राजा से भी ऊपर जो होता है वो ऐसा योग बना रहा है, यानी कहीं ना कहीं ऐसी पोजीशन रहने वाली है। आपके पास अधिकार आएँगे, आपके अंडर में बहुत ज्यादा लोग रहेंगे और इस प्रकार का अधिकार आएगा कि जिधर जिधर मुड़े, जिधर जिधर आँख उठाए, वो काम आँख उठाते ही होकर रहेंगे। या बहुत बड़ी पदवी मिल जाएगी या उन्नत शिखर अपने उस क्षेत्र में मिल जाएगा बिजनेस के। आपका कहना सबका कहना रहेगा, आपका करना सबका करना होगा, ऐसा आपका पर्सनालिटी व्यक्तित्व तो निखरेगा। आपका सब कुछ अपना समझकर बाकी सब लोग भी आपका अनुकरण करने बैठ जाएँगे। इस प्रकार की चीज को आपका केतु का पर्वत बता रहा है, इस प्रकार का सम्राट योग दे रहा है। लेकिन ये तब फलित होगा जब आपकी इष्ट की कृपा होगी और लक्ष्मी की जो रेखा है वो लक्ष्मी की रेखा जो है स्पष्ट रूप में अपने गंतव्य स्थान पर निर्विरोध जाएगी।
अभी थोड़ा यहाँ पे कट भी रहा है तो थोड़ा उलझन भी है, कोई ना कोई चिंता बनी हुई है जीवन में, ठीक। अब यहाँ पे देखिएगा, अंगूठे के नीचे का जो भाग है, शुक्र का पर्वत है, बहुत ज़्यादा यहाँ पे फूल गया है, तो थोड़ा सा जो है कुछ समय तक ये मानसिक उलझन रखेगा। किसी चीज़ को लेके बहुत ज़्यादा सोच भी रहे होंगे, चिंता भी कर रहे होंगे और बहुत ज़्यादा मेहनत परिश्रम करने के बाद भी कहीं ना कहीं लग रहा होगा कि थोड़ा अभाव की स्थिति है। लेकिन अगर दूसरी तरफ से देखें तो अपने को मेंटेन रखना, अपनी पर्सनालिटी पर ध्यान देना, अपने को सज संवर कर रखना, ये चीज़ें भी ज़्यादा रहेंगी और नई चीज़ों के प्रति रुझान बना रहेगा। परिवार और कुटुंब का सही सपोर्ट तब मिलता है जब शुक्र आपका जो है बेहतरीन स्थिति में हो। मंगल दोनों ठीक है तो पराक्रम बहुत अच्छा रहेगा, एनर्जेटिक स्वभाव बना रहेगा। यहाँ पे अगर देखें हम देवगुरु बृहस्पति पूरी तरह से झुक रखे हैं आपके और ये शनि की तरफ है। परिवार को लेके कुछ चिंताएँ रह सकती हैं, इसकी तरफ थोड़ा ध्यान दीजिएगा। और हाँ, यहाँ पे एक चीज तो है कि रेखाएँ इस तरह से जा रही हैं, अध्यात्म के प्रति भी कहीं ना कहीं जो है चीज़ें बहुत अच्छी रह सकती हैं और प्रोग्रेस भी जो है आने वाले समय में बेहतरीन अवस्था में आ सकती है। शनि अगर देखें तो बेवजह की कुछ चिंताएँ दे सकता है या कुछ ऐसी वजहें पैदा कर सकता है जिससे कुछ समय तक चिंता बनी रहे। यहाँ पे एक चीज देखिएगा भाई, ये त्रिभुज है, बहुत सुंदर चीज है, लेकिन कुछ रेखाएँ इस प्रकार से यहाँ पे जाती हुई दिखाई दे रही है, कुछ रेखा इस प्रकार से भी जा रही है। थोड़ा सूर्य की पूजा जरूर करें, सूर्य क्रिया जरूर करो, मैं दिव्य सूर्य क्रिया दूँगा, क्योंकि जब रेखा इस प्रकार से आती है धन के आगमन की स्थिति तो बनती है और जबरदस्त बनती है। व्यक्ति बुद्धिमान भी होता है, कला का पारखी होता है, सिद्धहस्त होता है और व्यक्ति धनी होगा ही होगा इस चीज की और ये इशारा करती है। लेकिन जब रेखाएँ इसकी तरफ मुड़ने बैठ जाती हैं तो ये भी बताती है कि लगातार उलझन में भी रह सकते हैं, लगातार तनाव में भी रह सकते हैं। ऐसे लगता है जैसे तनाव खत्म ही नहीं हो रहा हो, समस्याएँ खत्म ही नहीं हो रही होंगी, ठीक है ना। सम्मान आता है लेकिन साथ साथ में बदनामी भी आती है, यश की प्राप्ति उस रूप में नहीं मिल पाती है। तो चीजें यहीं तक रहे। क्या करना है इसके लिए? दिव्य सूर्य क्रिया करनी है, निश्चित ही जबरदस्त सफलता आपके हाथ लगेगी। ये चीज यहाँ पे बता रही है। आपका मरकरी का माउंट बेहद सुंदर है।
इसका मतलब है ज़्यादातर अपने कार्यों में आप सफल होंगे। इसका मतलब है हर तरह की परिस्थितियों को भली भांति समझने वाले व्यक्तित्व के मालिक होंगे। अगर योजना बनाकर चलेंगे, स्वयं की जो स्वतंत्र विचारधारा है वो डेवलप कर लेंगे तो निश्चित ही जो है चीज़ों में सफल होंगे। जो भी कार्य प्रारंभ करेंगे, अधूरे में नहीं छोड़ेंगे, उसे पूरा करेंगे तो ऐसे में सफलता की ज़्यादा चांसेज है। वाणी की शक्ति बहुत अच्छी रहेगी, अपने को व्यक्त करने की क्षमता भी शानदार दिखाई दे रहा है। थोड़ा सा चंद्रमा हल्का अनबैलेंस हो रहा है, थोड़ा सा जो है कभी कभी मन खराब रह सकता है या थोड़ा नींद आने में कभी कभी दिक्कतों का सामना करना पड़ सकता है या इमोशनली थोड़ा परेशान हो सकते हैं, भावुकता ज़्यादा आ सकती है। इसके लिए मैं थोड़ा सा उपाय दे रहा हूँ, इसको ज़रूर करिएगा तो चीज़ें बहुत अच्छी रहेंगी। एक नज़र में अगर देखे जाए तो देखिए चीज़ें बहुत सुंदर है, जहाँ सफलता देने वाली लाइन है, वहीं जो है कहीं ना कहीं जो है धन देने वाली लाइन है, कहीं ना कहीं जो है मस्तिष्क शक्ति और आध्यात्मिक शक्ति को बढ़ाने वाली जो है उंगली है। चीज़ें बहुत गजब की है, ज़बरदस्त फायदा देगी। व्यापार की हथेली है, व्यापार करेंगे ज़बरदस्त लाभ मिलेगा। छोटे मोटे थोड़ा उपाय दे रहा हूँ, इसको जरूर करिएगा, यकीन मानिएगा ज़बरदस्त फायदा आपको जीवन में होगा। इस वीडियो में बस इतना ही, एक नई वीडियो के साथ पुनः उपस्थित होऊंगा, तब तक के लिए नमस्कार।